हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। MAMTA KITCHEN RECIPES में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए बनाने जा रही हूँ तिल पपड़ी की रेसिपी। और आप देख सकते हैं ये जो मैंने तिल पपड़ी बनाई है वो एकदम पापड़ जैसी पतली है, बहुत ज़्यादा टेस्टी है और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखते रहिए ताकि आप भी इस तरह की ये तिल पपड़ी बना करके तैयार कर सकें। एकदम आसान तरीके से आज हम इसे बनाएंगे। Makar Sankranti special ये रेसिपी है। जब भी आपका कुछ मीठा और कुछ हेल्दी खाने का मन करे तो भी आप इसे आसानी से अपने घर पर बना सकते हैं। तिल पट्टी बनाने के लिए, तिल पापड़ी बनाने के लिए सबसे पहले गैस पर मैंने एक पैन लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे तिल। मैंने यहाँ पर एक बाउल सफ़ेद तिल लिए हैं। क्वांटिटी आप अपने ज़रूरत के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आप बनाना चाहें उतनी ज़्यादा क्वांटिटी में आप इसे ले सकते हैं। तिल को हमें लो मीडियम फ्लेम पर हल्का सा रोस्ट कर लेना है। जब तक तिल चटकने लग जाए तब तक हमें इसे रोस्ट करना है। तिल को हमें ज़्यादा रोस्ट भी नहीं करना है। दो मिनट हो गए हैं और जो ये तिल है वो एकदम अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। तिल एकदम अच्छे से चटकने लगे हैं। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तिल को आपको ज़्यादा भी नहीं भूनना है, ज़्यादा रोस्ट भी नहीं करना है, वरना ये कड़वे हो जाएंगे। इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। और दोस्तों आगे की प्रोसेस शुरू करने से पहले आप जिस भी सरफेस पर इस तिल पट्टी को बेलें उसे आप घी से ग्रीस कर लें। मैंने यहाँ पर एक चकला और एक बेलन लिया है जिसे मैं घी से ग्रीस कर रही हूँ, क्योंकि बाद में बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता है, तुरंत बेलना होता है। बनने के तुरंत बाद ही आपको इसे बेलना होता है, इसलिए आप इसे पहले से ही ग्रीस करके रख दें ताकि आपको आसानी रहे बनाने में। यहाँ मैंने गैस पर एक पैन लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे चीनी। जितने आपने तिल लिए थे उतनी ही क्वांटिटी में आपको चीनी लेनी है। दोस्तों आप चाहें तो इस तिल पापड़ी को गुड़ से भी बना करके तैयार कर सकते हैं, लेकिन आज मैं आपको चीनी से ये तिल पापड़ी बनाना बता रही हूँ, जो बहुत ज़्यादा आसान है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होती है। सबसे पहले हमें चीनी को कैरमलाइज़ कर लेना है। इसके लिए मैं इस चीनी में ऐड कर रही हूँ एक चम्मच पानी और मीडियम फ्लेम पर हमें इसे इस तरह से चलाते हुए पका लेना है। कुछ देर तक पका लेने के बाद आप देख पाएंगे कि चीनी जो है वो और ज़्यादा सूख गई है। इसमें जो हमने एक चम्मच पानी डाला था वो भी सूख गया है पिघलने के बजाय, लेकिन ये चीनी ऐसे ही पिघलती है। पहले ये सूखेगी उसके बाद ये मेल्ट होना शुरू होगी। तो दोस्तों आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको थोड़ा पेशेंस रखना होगा और इसी तरह से आपको ये Til Patti बनानी होगी। कुछ देर के बाद आप देख पाएंगे धीरे धीरे ये चीनी जो है वो पिघलनी स्टार्ट हो गई है। चीनी को कैरमलाइज करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि आपको इसे लगातार चलाते रहना है, बिल्कुल भी थोड़ी देर के लिए भी इसे बीच में नहीं छोड़ना है। एकदम लगातार चलाते रहेंगे तभी ये कुछ इस तरह की चीनी बनकर के तैयार होगी। और थोड़ी ही देर के बाद आप देख पाएंगे चीनी जो है वो एकदम अच्छे से कैरमलाइज्ड हो चुकी है, एकदम अच्छे से पिघल चुकी है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया हुआ है, एकदम ब्राउनी मेल्ट हुई ये चीनी हमारी तैयार हो गई है। और जब आपकी चीनी कुछ इस तरह से मेल्ट होकर के तैयार हो जाए तब हम इसमें तुरंत ऐड कर देंगे तिल और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स कर लेने के बाद गैस की फ्लेम को हमें ऑफ कर देना है और इस मिक्सचर में से थोड़ा सा मिक्सचर हमें इस प्लेटफॉर्म पर रख लेना है और इसे हल्की सी शेप देकर इसे तुरंत बेल लेना है। आपको ये प्रोसेस थोड़ी जल्दी करनी है क्योंकि जब ठंडा हो जाएगा तो आपको इसे बेलने में प्रॉब्लम आ सकती है, इसे चपटा करने में आपको प्रॉब्लम आ सकती है और जल्दी जल्दी आपको इसे बेल लेना है इस तरह से। और ये देखिए तिल पापड़ी हमने बना ली है। आप इसका साइज़ देख सकते हैं कितनी पतली बनी है, एकदम पापड़ जैसी पतली हमने ये तिल पापड़ी बना करके तैयार की है। बाकी सभी पापड़ी भी हम इसी तरह से बना करके तैयार कर लेंगे। अगर आपका ये मिक्सचर जो है वो ठंडा हो जाता है तो आप इसे कढ़ाई में ही गर्म कर सकते हैं और इसे तुरंत बेल सकते हैं। दोस्तों बाकी सभी पपड़ी भी हम इसी तरह से बना लेंगे। बहुत जल्दी जल्दी हमें ये प्रोसेस करना है और आप देख सकते हैं सभी पपड़ी हमारी कितनी बढ़िया बन करके तैयार हो रही है। बिल्कुल आसान तरीके से मैंने इसे बनाया है और सिर्फ दो चीज़ों से ये बन करके तैयार हो जाती है। आपको इसे बनाने में ज़्यादा सामग्री की भी ज़रूरत नहीं है और बिना किसी झंझट के मिनटों में ये बन जाती है। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, सभी को बहुत पसंद आएगी, बच्चे भी बार बार मांग करके खाएंगे। तिल हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहते हैं, तो आपको इन सर्दियों में ये तिल पापड़ी ज़रूर खानी चाहिए। और ये देखिए कुछ ही देर में मैंने ये सभी तिल पापड़ी बना करके तैयार कर ली है। तिल पापड़ी हमारी बन करके तैयार हो गई है। तो ले लीजिए दोस्तों, आप इसे खाइए और मज़ा लीजिए और कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये हमारी रेसिपी कैसी लगी। मैं आपको इन तिल पपड़ी का टेक्सचर दिखा देती हूँ और इन्हें तोड़कर भी दिखा देती हूँ कितनी बढ़िया कुरकुरी एकदम पतली ये तिल पपड़ी बन करके तैयार हुई है। अगर आप भी इस तरह से ये तिल पपड़ी बनाएंगे तो सेम टू सेम ऐसी ही तिल पपड़ी आपकी बन करके तैयार होगी। और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया एकदम कुरकुरी ये तिल पपड़ी बनी है। तो चलिए बिना ज़्यादा देर के जल्दी से आप इसे बनाना शुरू कर दीजिए और इसका मज़ा लीजिए। दोस्तों I hope आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर आप मुझसे कोई और नई रेसिपी भी जानना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं, मैं वो रेसिपी भी आप सभी के लिए ज़रूर बनाऊंगी। और साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे आपको हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए और आप हमारी हर नई वीडियो को सबसे पहले देख सकें। तो चलिए दोस्तों, आप इन कुरकुरी Til Patti का मज़ा लीजिए, तिल पापड़ी का मज़ा लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।